नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आज हम कक्षा तीसरी के हिंदी पाठ्यपुस्तक से पाठ चार मेरी सोनचिरैया पढ़ेंगे। विद्यार्थियों, पाठ्यपुस्तक पृष्ठ क्रमांक 24 खोलिए, मेरे साथ पाठ का वाचन कीजिए। पात्र माँ, रोशनी, रवि और गौरैया। रोशनी और रवि भाई बहन हैं। दोनों घर के बरामदे में गुमसुम बैठे हैं। कुछ देर की चुप्पी के बाद रवि, दीदी, आजकल अपनी नन्ही गौरैया नहीं दिखती। पहले तो रोज दिखती थी और अपनी बेमतलब की ची ची और फुदकन से हमें परेशान किए रहती थी। रोशनी, हाँ रवि, सही कह रहे हो। कहाँ तो दिन भर हम उसके पीछे पड़े रहते थे भगाने के लिए, अब वह नहीं दिख रही तो भी हम उदास हैं। रवि, ठीक कह रही हो दीदी, मुझे भी उसकी बहुत याद आ रही है। लंबी सांस लेते हुए, अब तो स्कूल से आने के बाद जैसे समय ही नहीं कटता। रोशनी, चलो मम्मी से पूछते हैं, शायद उन्होंने गौरैया को देखा हो। रवि, हाँ हाँ, चलो मम्मी से पूछते हैं। इतने में ही बरामदे के कोने से चीं चीं की आवाज़ का आती है। बच्चे चौंक कर देखते हैं, उनकी प्यारी गौरैया कोने की अलगनी पर बैठकर उदास नजरों से उन्हें देखकर कह रही है, ची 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 ची।
बच्चे उसके पास जाते हैं तो वह कहती है, मुझे बचा लो, मैं गौरैया, घर घर की मैं सोनचिरैया। रोशनी हाँ हाँ तुम हमारी सोनचिरैया हो, पर मुझे बचा लो, ऐसा क्यों कह रही हो? गौरैया उदास होकर, सबने घर में खिड़कियाँ, रोशनदान बंद कर दिए हैं, बरामदे में चिक डलवा दी है और पेड़ कटवा दिए हैं। हरियाली कहीं नहीं है। हम घरेलू चिड़िया हैं, पर अब हमें कोई घर में आने ही नहीं देता। बाहर रहना खतरे से खाली नहीं है। हमारे प्राण संकट में हैं। रवि, वो कैसे गौरैया? जरा बताओ, तुम घर में सुरक्षित और बाहर असुरक्षित कैसे? बोलो बोलो। गौरैया, चीं चीं, घर कोनों में नीड़ बनाते, साथ मुफ़्त में दाने पाते, बाहर दुश्मन अगर सताते, घर में छिपकर जान बचाते। दिन भर घर में फुदका करती, चीं की स्वर लहरी बहती, जब भी अपने झुंड से उड़ती, नभ में जैसे बदली घिरती। रवि उदास होकर, सही कह रही हो, तुमसे तो घर में रौनक थी, पर हम नादान तुम्हारी महत्ता न समझकर तुम्हें भगाते रहते थे। गौरैया ची ची करती हुई, पर मैंने कभी बुरा नहीं माना। इधर उधर फुदक कर या उड़कर उल्टे मैं ही तुम्हें छकाती रहती थी, क्योंकि मुझे पता था कि तुम लोग मुझे हानि नहीं पहुंचाओगे।
रवि, तुम अब कहाँ रहती हो? गौरैया, मेरे पास अब घर नहीं है, मैं बहुत दुखी हूँ। रोशनी, मेरी प्यारी गौरैया, तुम अपना दुख हमसे बांट सकती हो? कहो, क्या कहना चाहती हो? गौरैया, ची ची, जाने वो दिन कहाँ खो गए, कंक्रीट के जंगल हो गए, कटे पेड़ घोंसले खो गए, नीड़ को मोहताज हो गए। चारों ओर प्रदूषण फैला, जिससे सारा जग है मैला। जीवन सबका है सासंत में, जान हमारी है आफत में। रोशनी गंभीर स्वर में, हाँ, यह तो तुम ठीक कह रही हो। आजकल पेड़ पौधे काटे जा रहे हैं, छोटे घर नष्ट हो रहे हैं, उनकी जगह ऊंची ऊंची अट्टालिकाओं ने ले ली है। जल, वायु, ध्वनि प्रदूषण से वातावरण दूषित हो गया है। रवि, गौरैया, तुम पहले तो यहाँ बहुत आती थी, अब ऐसा क्या हो गया कि तुम्हारा आना अचानक बंद हो गया? बोलो बोलो। गौरैया, अब हम बीमार रहने लगी हैं। गौरैया खांसते हुए कहती है, ची ची, सूक्ष्म तरंगे मुश्किल लाई, जीवन में भर दी कठिनाई। अंधाधुंध तरक्की होती, हम गौरैया इसमें खोती। घर घर दिखती है बस जाली, बात नहीं अब पहले वाली। लोग देखकर हमें भगाते, बोलो कैसे हम घर आते।
रवि, हाँ, यह बात तो सही है। हमारी मम्मी ने भी तो खिड़की और रोशनदान में जाली लगवा दी है। यह तो बुरी बात है, पर तरंगे, तुम किन तरंगों की बात कर रही हो? रोशनी तनिक संजीदा होकर, तुम नहीं समझोगे रवि, ये जो नया मोबाइल टावर लगा है ना तीसरी बिल्डिंग के बाद, शायद उससे निकलने वाली तरंगों ने ही इनको आंतरिक हानि पहुंचाई है, तभी इनका आना बंद हो गया है। उस दिन टीवी पर अंकल भी कह रहे थे कि मोबाइल पर ज़्यादा देर तक बात नहीं करनी चाहिए और इसे अपने शरीर से दूर रखना चाहिए, क्योंकि इनसे निकलने वाला रेडिएशन शरीर को नुकसान पहुंचाता है। रवि, दीदी, क्या इन तरंगों से बीमार होकर गौरैया खत्म हो जाएंगी? फिर हम इन्हें कैसे देखेंगे? हमें इनके लिए कुछ करना चाहिए, पर क्या? हम बच्चे होकर क्या कर सकते हैं? गौरैया, ची ची, बच्चों क्या तुम अब जागोगे? हम चिड़ियों का हक मांगोगे, टूटे रिश्ते फिर जोड़ोगे, मानव की लिप्सा तोड़ोगे। अगर न चेते हम न बचेंगी, बिना मदद के अभी न अभी मिटेंगी, सिर्फ पुस्तकों तक सिमटेंगी, कैसे घर में गूंज भरेंगी। रवि, हमने तो सोचा ही नहीं था कि तुम इतनी दुखी हो। हम तुम्हारी व्यथा सबको सुनाएंगे। बोलो गौरैया, हम तुम्हारे लिए क्या करें? गौरैया, ची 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 ची।
घर का एक कोना बस दे दो, कुछ दाना पानी भी रख दो। पेड़ लगाओ बहना भैया, जिनमें फिर से बने मड़ैया। पुनः बना लो सोनचिरैया, जिससे फिर चहके गौरैया। गौरैया और बच्चों की बातें माँ सुन लेती है। बच्चों के सिर पर स्नेह से हाथ फेरती हुई कहती है, माँ, मुझे माफ कर दो मेरे बच्चों, मैं इस नन्हे जीव की परेशानियों को न समझ सकी। अब यह गौरैया निश्चिंतता के साथ इस घर में आ सकती है। मैं इस बात को सुनिश्चित करूंगी कि घरेलू पक्षियों के आने जाने का रास्ता खुला रहे और यह पहले की भांति स्वच्छंद होकर आ जा सके। यह सुनकर बच्चे भी खुशी से उछल पड़ते हैं और माँ के गले लग जाते हैं। रवि खुशी से, मैं इनके लिए दाना पानी रखूंगा। इस बार बरसात में मैं पेड़ लगाऊंगा, जिससे कि पक्षी उस पर अपना घोंसला बना सके। रोशनी, परंतु पेड़ को बढ़ने में वर्षों लगेंगे। तब तक स्टोर में पड़ी पुरानी पेटी से इनके लिए बर्ड हाउस बनाऊंगी, ताकि वे बेफिक्री से वहां रह सके। यह सब सुनकर गौरैया खुशी से नाच उठती है और कहती है, ची ची, इस घर की मैं सोनचिरैया, इस घर की मैं सोनचिरैया, बच जाएगी अब गौरैया, बच जाएगी अब गौरैया। बच्चों, आज हमने पाठ चार मेरी सोनचिरैया का वाचन किया। धन्यवाद।